Hello students, this is aditya gaur। आज म्यूज़िक में हम ट्वेल्थ के कोर्स की दूसरी ताल यानी कि ताल रूपक के बारे में पढ़ेंगे। तो रूपक में मात्राएँ तीन दो दो के अकॉर्डिंग आती हैं, यानी कि पहले विभाग में तीन मात्राएँ, दूसरे विभाग में दो मात्राएँ और तीसरे विभाग में भी दो मात्राएँ। जैसे हमने झपताल में आपको बताया था कि झपताल में मात्राएँ दो तीन दो तीन के अकॉर्डिंग आती हैं, तो रूपक में मात्राएँ तीन दो दो के अकॉर्डिंग आती हैं। तो इसी के बेस पर हम पहले जो ROOPAK TAAL है उसका परिचय यहाँ पे लिखेंगे। तो परिचय में पहली हेडिंग आती है मात्राएँ। तो यहाँ पे मात्रा जो है हम इसको काउंट कर लेते हैं, three plus two plus two, तो टोटल हुआ ये सेवन। तो मात्राएँ कितनी हो गई? सेवन। इसके बाद दूसरी हेडिंग इसमें आती है विभाग। तो देखिए यहाँ पे विभाग कितने हैं, वन टू थ्री। तो सात मात्राएँ कितने विभाग में लिखी गई हैं? तीन विभाग में। तो इसलिए विभाग में क्या लिख दिया हमने यहाँ पे? थ्री। इसके बाद ताली। तो हमने यहाँ पे ROOPAK TAAL में चौथी और छठी मात्रा पर ताली ली है। यहाँ एक बात मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, यहाँ पे एक बात बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि ROOPAK TAAL की जो पहली मात्रा है उस पर ताली होनी चाहिए या खाली होनी चाहिए, इस बात को लेकर जो संगीतकार हैं, जो म्यूजिशियंस हैं, उनमें विवाद रहता है, एक डिस्प्यूट है। कुछ म्यूजिशियंस इसकी पहली मात्रा पर ताली मानते हैं और कुछ म्यूजिशियंस इसकी पहली मात्रा को खाली मानते हैं। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है जो एग्जामिनर आपसे प्रैक्टिकल में पूछ सकता है कि ROOPAK TAAL की पहली मात्रा ताली होती है या खाली होती है। तो आपको इस बात का रिप्लाई देना है कि हम इस पर ताली भी मान सकते हैं या खाली भी मान सकते हैं। तो एग्जामिनर पूछता है कि भाई ऐसा क्यों, हम तो इसको ताली मानते हैं कि नहीं, हम इसको ताली भी मान सकते हैं और खाली भी मान सकते हैं, क्योंकि इस बात को लेकर संगीतकारों में विवाद है। कुछ संगीतकार इसकी पहली मात्रा पर ताली मानते हैं और कुछ संगीतकार इसकी पहली मात्रा को खाली मानते हैं। इसलिए हमने यहाँ पर जो है इसकी पहली मात्रा को खाली माना है। तो जब पहली मात्रा यहाँ पर खाली हो जाती है तो हमने आपको बताया था कि हर विभाग की पहली मात्रा पर ताली या खाली होती है। तो जैसे इस विभाग में कितनी मात्राएं हैं? तीन। तो पहली मात्रा कौन सी हो गई? वन। तो वन को हमने क्या मान लिया? खाली। अब तीन के बाद यहाँ पर क्या आएगा? फोर फाइव, दो मात्राएं हैं, फोर फाइव। तो फोर पे हमने इसकी पहली ताली मान ली। और इसके बाद इसके आगे फाइव के बाद यहाँ पे कितनी मात्राएं बची? दो मात्राएं, सिक्स और सेवन। तो सिक्स पे हमने यहाँ पे दूसरी मात्रा मान, ताली मान ली। तो इसलिए चौथी मात्रा पर पहली ताली हो गई और छठी मात्रा पर इसकी दूसरी ताली हो गई। और खाली किस पर हो गई? वन पर। यहाँ पे हम वन पे ताली भी मान सकते हैं। तो इस हिसाब से ROOPAK TAAL का परिचय पूरा हुआ कि मात्राएँ सात हैं, विभाग तीन हैं, ताली इसकी चौथी और छठी मात्रा पर है और खाली इसकी पहली मात्रा पर है। कुछ लोग इसको अगर पहली मात्रा पर ताली मान लेते हैं तो ताली में वन फोर सिक्स तीनों आ जाएगा और खाली में कुछ नहीं आएगा। जब पहली मात्रा भी आपकी ताली हो गई तो खाली आपकी कोई बची ही नहीं। तो इसलिए अगर आप इसको पहली मात्रा को भी ताली मानते हैं तो आप ताली में ही वन भी लिख देंगे, वन फोर और सिक्स मात्राओं पर ताली, खाली कोई नहीं। खाली में आपका आ जाएगा आंसर कोई नहीं। तो हमने यहाँ खाली माना है इसलिए हमने खाली में वन लिखा है और ताली में फोर और सिक्स लिखा है। तो यहाँ पे मैं आपको दोबारा से ये याद दिला देता हूँ कि इस ताल की पहली मात्रा ताली भी मानी जा सकती है और खाली भी मानी जा सकती है। तो परिचय लिखने के बाद अब यहाँ पर हम इसकी पहली लयकारी लिखते हैं। लयकारी हमने आपको बताया था कि लयकारी हम कहते हैं जो स्पीड होती है, जो ताल की जो लय होती है, धीमी या तेज। तो पहली लयकारी है हमारी Ekgun. Ekgun के बारे में हमने बताया था कि जब हम एक मात्रा में एक ही बोल को बोलते हैं तो वह Ekgun कहलाता है। तो ROOPAK TAAL में कितनी मात्राएँ हैं? सात मात्राएँ हैं। तो यहाँ पे हमने क्या किया, पहले मात्राएँ हेडिंग लिख के, सब हेडिंग लिख के सात तक हमने मात्राएँ लिख ली। One two three four five six seven. इसके बाद फिर आता है यहाँ पे विभाग। कितने विभाग हैं? तीन विभाग हैं। तो पहला विभाग कितनी मात्राओं के बाद है? तीन मात्राओं के बाद। तो यहाँ पे हमने वन टू थ्री, थ्री के बाद हमने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर दी, पहला विभाग हो गया। फिर दूसरा विभाग कितनी मात्राओं का है? दो मात्राओं का। तीन के बाद दूसरा विभाग दो मात्राओं का है, तो इसलिए हमने यहाँ पे दूसरे विभाग में दो मात्राएँ लिख दी। उसके आगे की फोर और फाइव, और फोर फाइव के बाद में यहाँ पे हमने एक लाइन ड्रॉ कर दी, तो ये दूसरा विभाग बन गया हमारा। फिर तीसरे विभाग में भी हमारी यहाँ पे दो मात्राएँ हैं, तो one two three four five, five तक यहाँ पे आ गया, तो आगे की दो मात्राएँ यानी कि सिक्स और सेवन हमारी तीसरे विभाग में आ जाएँगी। तो यहाँ पे आ गया आपका सिक्स और सेवन। तो पहले विभाग में तीन मात्राएँ हो गई, दूसरे विभाग में दो मात्राएँ और तीसरे विभाग में भी दो मात्राएँ। तो विभाग तक का आपका कंप्लीट हो गया। इसके बाद आता है ताली और खाली के चिन्ह।
तो हमने इसकी पहली मात्रा को खाली माना है, कोई बात नहीं। ये आपको मैं बता दूँ कि चाहे हम इसकी पहली मात्रा पर ताली माने या खाली माने, हम हमेशा जो साइन लगाएँगे वो क्रॉस का लगाएँगे। उसके पीछे रीज़न है, हम यहाँ पे इसको ज़ीरो भी लिख सकते हैं क्योंकि खाली का साइन साइन क्या होता है? ज़ीरो, खाली का चिन्ह ज़ीरो होता है। लेकिन अगर आपने यहाँ पे इसको ज़ीरो लिख दिया तो आप फिर इसको खाली ही मानेंगे, फिर आप इसको ताली नहीं मान सकते। लेकिन अगर आप वन के नीचे क्रॉस लिख रहे हैं तो आप इसको ताली भी मान सकते हैं और खाली भी मान सकते हैं। ऐसे ही जब यहाँ पे हमने इसको खाली मान लिया तो फोर के नीचे साइन आएगा टू का और सिक्स के नीचे साइन आएगा थ्री का। ये साइन चेंज नहीं होंगे, चाहे आप यहाँ पे क्रॉस लिखिए, चाहे आप यहाँ पे ज़ीरो लिखिए, लेकिन आपका फोर और सिक्स का जो साइन है, जो चिन्ह है, वो चेंज नहीं होगा, ये टू और थ्री ही रहेगा। अगर आप यहाँ ज़ीरो लिख रहे हैं तो पहली मात्रा पे ज़ीरो, फोर पे टू और सिक्स पे थ्री, तब भी यहाँ पे टू और थ्री ही रहेगा। अगर आप वन के नीचे क्रॉस लिख रहे हैं तब भी यहाँ पे आपका टू और थ्री ही रहेगा। यहाँ पे अगर हम क्रॉस ले रहे हैं, ऐसा हमने क्यों लिया है कि यहाँ पे टू और थ्री ही रहे? सपोज आपने यहाँ पे क्रॉस लिखा है और सामने कोई जैसा एग्जामिनर है, एग्जामिनर ने कहा भाई यहाँ पे क्रॉस लिखा है हमने, यहाँ पे टू थ्री, तो आप क्या कहेंगे कि ये हमने आपके ऊपर छोड़ दिया कि आप इस पर ताली भी मान लीजिए या खाली मान लीजिए। अगर आप इसको ताली मानते हैं तो दूसरी ताली, पहली ताली यहाँ पर हो गई, दूसरी ताली किस पर हो गई? फोर पर, इसलिए फोर के नीचे टू आ गया। और तीसरी ताली किस पर हो गई? सिक्स पर, तो इसलिए सिक्स के नीचे थ्री आ गया। अगर आप इसको खाली मानते हैं तो भी आप चौथी मात्रा पर यहाँ पे ताली आ गई और छठी मात्रा पर यहाँ पे दूसरी ताली हो गई। तो यहाँ पे आप हमेशा साइन क्रॉस का ही लगाएँगे, ज़ीरो नहीं लिखेंगे। लिख सकते हैं लेकिन हम इसको ज़ीरो नहीं लिख रहे हैं, हम यहाँ पे वन के नीचे हमेशा क्रॉस ही लिखेंगे, चाहे ताली हो या खाली हो। अब ROOPAK TAAL के जो बोल हैं वो हैं ती ती ना धी ना धी ना। ROOPAK TAAL के बोल हैं ती ती ना धी ना धी ना। तो फिलहाल आप जो है अभी इस ताल के जो परिचय है, यानी कि मात्राएँ, विभाग, ताली और खाली, इसको आप याद कीजिए। और ये बात ध्यान रखिएगा कि ROOPAK TAAL में पहली मात्रा ताली भी हो सकती है या खाली भी हो सकती है, इसको लेकर संगीतकारों में विवाद है। हमने यहाँ पर इसकी पहली मात्रा खाली मानी है।
लेकिन साइन हम क्रॉस का ही लिखेंगे। और ROOPAK TAAL के बोल ती ती, ना, धी ना धी, ना। फिलहाल आप इसके बोलों की बोलने की प्रैक्टिस कीजिए। जैसे आपने Ekgun में याद कर लिया, ती ती, ना, धी ना धी, ना। अब इसको जो ज़्यादा तेज़ तेज़ स्पीड में बोलने की कोशिश कीजिए। ती ती, ना, धी ना धी, ना, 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 ती। तो इस तरह से आप इसको बोलने की प्रैक्टिस कीजिए। तो कल हम इसकी आगे की लयकारी आपको पढ़ाएंगे कि दुगुन, तिगुन और चौगुन कैसे लिखी जाती हैं। उसके बाद हम इसकी ताली सीखेंगे कि इसकी ताली कैसे की जाती है। तो आज का आपका टॉपिक यहीं फिनिश होता है। Thank you.